काम्याब होने के लिए याद रखिए का यह माइने नहीं रखता है कि आपने कितना किया माइने यह रखता है कि आप कितना कर सकते थे जब लंका में पूल बनाय जा रहा था पत्थरों को जोड़ जोड़ कर सीता मा को लाने के लिए तो बंदर उपके साथ साथ गिलहरियां भ पीट पे वो राम जी का है राम जी ने उस बंदर को बुलाया और कहा कि देखो तुम इतना बिसाल पत्थर उठा रहे हो तो तुम्हारा सरीर भी बिसाल है ये गिलहरी इतना बड़ा पत्थर उठा रहे है जितना इसकी छंता है तो आप अगर काम्याब होना चाहते है तो आज आठ घंटे पढ़ लिए या आठ घंटा मेहनत किये आप यह सोची कि आप कितना कर सकते थे और देखिए जो सपने देखते हैं उनके लिए तो पूरी रात छोटी पढ़ जाती है और सपने पूरे करने वाले के लिए पूरा दिन छोटा पढ़ जाता है अगर आपके अंदर जिमेदारी है न तो आप यकीन मानिए है आप चैन से सो नहीं पाएंगे जिमेदारी ऐसी चीज होती है जो रातों की नीम चिरण लेती है रात में जगने वाला हर लड़का आसिक नहीं होता पैसा और समय में ताल मेल बीठाना बहुत जरूरी होता है पैसा कहता है कि तू कुछ करेगा तो हम आएंगे जबकि लोग गलती करते हैं लोग कहते हैं कि पैसा आएगा तब हम कुछ करेंगे ऐसा नहीं है पैसा कहता है कि तु मुझे आज बचा ले मैं कल तुझे बचा लूँगा पैसा बेसक भगवान नहीं है और ना यह आपके साथ उपर तक जाएगा लेकिन पैसा जब तक आपके साथ है तब तक आपको नीचे गिवने नहीं देगा देखें पैसा जीवन में बहुत कुछ है बहुत कुछ लेकिन पैसा सब कुछ नहीं है इंसानियत मायने रखने चाहिए समय के साथ अब कभी खेलवाड मत कीजेगा दुख की बात यह है कि समय बहुत कम है लेकिन सुख की बात यह है कि अभी भी समय है लेकिन समय के पास इतना समय नहीं है कि आपको दुबारा समय देगा वक्त नहीं लगाईए आपको यह निर्धारित करने में कि क्या करना है वरना वक्त निर्धारित कर देगा आपका क्या करना है